जब मैं उधर था तब भी मैंने कहा कि राम मंदिर के निमंत्रण को मत ठुकराओ,
ये बात आपने किससे कही थी?
जिनसे कहनी चाहिए थी। मैंने कहा
अच्छा, आप हाँ ना में, आप हाँ ना में जवाब दे दीजिएगा।
नहीं नहीं, मीनाक्षी जी, मीनाक्षी जी,
आपने, आपने राहुल जी से कही थी?
मीनाक्षी जी, मीनाक्षी जी, आपने पूछा किससे कही, मैंने कहा जिससे कहनी चाहिए थी।
हाँ या ना? <laughs>
तो ये क्या अधूरा जवाब है?
भाई, मेरे दर्शकों के लिए तो ये जानना बहुत जरूरी है कि आपने राहुल जी से या प्रियंका जी से, आप तो प्रियंका गांधी के पॉलिटिकल एडवाइजर रहे हैं, ऑफिशियल पॉलिटिकल एडवाइजर रहे हैं, आपने उन्हें कहा नहीं था कि राम मंदिर का निमंत्रण पत्र नहीं ठुकराना चाहिए, बड़ा नुकसान हो जाएगा?
बिल्कुल कहा। और जब ये सवाल खड़ा हुआ कि पूरा विपक्ष राम मंदिर के निमंत्रण को ठुकरा रहा है, तो मैंने कहा कि ये मत करो, ये गुनाह है, ये पाप है। ये ठीक वैसा है जैसा भगवान कृष्ण की सलाह को दुर्योधन ने ठुकराया था। और उसका परिणाम क्या हुआ? जहाँ तक सवाल मेरे निष्कासन का है, तो मैंने ये बात कही थी कि राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा समारोह में सम्मिलित होना ये मेरे लिए सौभाग्य का विषय है। सैकड़ों सालों के संघर्ष के बाद ये समय आया है जब भगवान राम की जन्मभूमि के मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, वो भी भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री के करकमलों द्वारा। और प्रधानमंत्री किसी एक पार्टी का नहीं होता है। तो मैंने कहा कि राम के मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा समारोह में आपको सम्मिलित होना चाहिए। मुझसे कहा गया कि नहीं, वो एक पर्टिकुलरली पार्टी का कार्यक्रम है और आप भी मत जाइए।
ये बात किसने कही थी? ये, ये बात किसने कही थी?
और कहा गया कि आप भी मत जाइए वरना आपके खिलाफ कार्रवाई हो जाएगी। ये आपने भी मुझसे सवाल किया था कि आपको अपने निष्कासन का डर नहीं लगता, तो मैंने तब भी ये कहा था और आज भी ये कह रहा हूँ कि राम के नाम पर एक बार निष्कासन होने की बात छोड़िए, हजार बार निष्कासन मुझे मंजूर है।
आप ये कह रहे हैं कि आपने पार्टी की समस्या पार्टी के लीडर्स से डिस्कस की और खास तौर पर सनातन के विषय पर, तो पार्टी से क्या गाइडेंस आती थी, क्या दिशा निर्देश होता था? आचार्य जी इस पर ज्यादा मत बोलिए या इस पर बोलिए, इस पर खुलकर बोलिए। फर्ज कीजिए मैं, मैं आज जो कांग्रेस पार्टी पर आरोप लग रहा है, नरेंद्र मोदी कह रहे हैं कि मुस्लिम तुष्टिकरण की नीति पर कांग्रेस पार्टी चल रही है, क्या ऐसा कहा जाता था कि मुस्लिम्स को लेकर थोड़ा सा सॉफ्ट कॉर्नर रखिए?
देखिए, मुसलमान भी हिंदुस्तान के नागरिक हैं। मुसलमानों के साथ हिंदुस्तान में कोई भेदभाव नहीं हो रहा है।
मेरे हजारों की संख्या में मैं ऐसे मुस्लिम स्कॉलर्स को, मुस्लिम उलेमाओं को, मुस्लिम मौलानाओं को जानता हूं और मेरी बात होती है। मुझे हिंदुस्तान में एक भी मुसलमान ऐसा नहीं मिला जो कहता हो कि मैं डरा हुआ हूं। हिंदुस्तान का कोई मुसलमान।
मैं, मैं आपको बताती हूँ, आप ओवैसी जी से नहीं मिले। आप असदुद्दीन ओवैसी से मिले होते तो वो बताते, वो ये कहते कि आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुसलमानों को इस देश में घुसपैठिया बना दिया है।
देखिए, पहली बात तो मीनाक्षी ये है कि प्राइम मिनिस्टर ने ये नहीं कहा कि हिंदुस्तान का मुसलमान घुसपैठिया है। उन्होंने कहा है घुसपैठिया घुसपैठिया है। तो जो घुसपैठिए हैं, जिनका जन्म भारत में नहीं हुआ है, जो बाहर से आकर के हमारे इस देश की शांति को भंग करना चाहते हैं, हमारे इस देश की संपदा को लूटना चाहते हैं, क्या उनका स्वागत करना चाहिए? तो मैं प्रधानमंत्री के इस बयान के साथ एकदम अडिग होकर खड़ा हूं। दूसरी बात, आपने एक सज्जन का नाम लिया कि ओवैसी कहते हैं, तो मैं पूछना चाहता हूं ओवैसी साहब से, और आज मेरी इस बात को पूरा हिंदुस्तान कान खोल के सुने कि जिस देश में तीन तीन बार देश का राष्ट्रपति मुसलमान रहा हो, जिस देश का चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया मुसलमान रहा हो, जिस देश का army chief, air chief marshal Latif रहे हों, उस देश में मुसलमान के साथ भेदभाव हो रहा है, ये बात कही जा सकती है? फखरुद्दीन अली अहमद, जाकिर हुसैन, एपीजे कलाम, क्या ये मुसलमान नहीं थे? लेकिन अफसोस इस बात का है कि ये जो सो कॉल्ड सेकुलर नेता हैं, ये जो स्यूडो सेकुलरिज्म के अलम्बरदार हैं, सेकुलरिज्म बुरा नहीं है, स्यूडो सेकुलरिज्म बुरा है। ये हिंदुस्तान के मुसलमान को हिंदुस्तान से अलग करना चाहते हैं। ये हिंदुस्तान के मुसलमान को ये बताना चाहते हैं कि तुम यहां सुरक्षित नहीं हो। और मीनाक्षी, दुनिया में मुसलमान जितना हिंदुस्तान में सुरक्षित है, इतना अरब में भी सुरक्षित नहीं।